हेलो, कैसे हैं आप लोग? मैं हूँ प्रीति झा। मेरी सहेली चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं अभी जा रही हूँ घूमने के लिए Patna गोलघर। जो पटना में रहते हैं उनको पता होगा, जो नहीं भी रहते हैं उनको भी पता होगा, क्योंकि ये बहुत ही फ़ेमस जगह है। तो मैं अभी निकल रही हूँ अपने भाई और अपने बेटे के साथ घूमने के लिए। तो मेरा भाई गाड़ी स्टार्ट कर रहा है तो और हम लोग जाएँगे अभी। अभी दोपहर के दो बज रहे हैं और हम लोग निकलने वाले हैं। अभी तो हर चीज़ बंद है, गोलघर या कोई भी चीज़ बंद ही होगी, फिर भी उधर हम लोग को कुछ काम था तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना उधर जाएँ। अगर जो खुला रहेगा तो टप्पू को मैं घुमा भी दूँगी, दिखा भी दूँगी, और नहीं होगा तो जो हम लोग का काम है वो करके आ जाना। आज मैं आप लोग को पटना का सैर कराऊँगी। मैं आज गांधी मैदान जाने वाली हूँ और जहाँ की बुक मिलता है वहाँ जाने वाली हूँ और म्यूजियम भी जाने वाली हूँ जो कि बंद होगा। सिर्फ मैं बाहर से ही आप लोग को दिखा सकती हूँ। खेतान मार्केट भी जाना है तो चलिए मैं निकल चुकी हूँ जाने के लिए और हम लोग जा रहे हैं। टप्पू बहुत मस्ती कर रहा है रास्ते में। तो हम लोग आ गए हैं गोलघर के पास। देखिए गेट जो कि बंद है, मैंने बताया था ना कि वो बंद होगा। यही है पटना का गोलघर। ये बहुत ही ऊंचा है। ये अगर जो गोलघर के ऊपर से पूरा पटना दिखाई देता है, ये बहुत ही ऊंचा होता है। मैं एक दो बार गई हुई हूँ, लेकिन टप्पू के साथ मैं कभी नहीं गई हुई हूँ। इसीलिए मैं आई थी कि अगर जो खुला हो तो मैं उसे दिखा दूँगी, लेकिन ये बंद है तो हम लोग अभी रिटर्न होंगे। तो रिटर्न होकर अब मैं जा रही हूँ। तो देखिए मैं फिर से गोलघर दिखा रही हूँ आप लोग को बाहर से। तो बाहर से देख लीजिए कि आ, ऐसा है पटना का गोलघर। आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। मुझे नहीं तो पटना के गोलघर के लिए तो बनता है। अब मैं आ गई हूँ कुछ प्लांट्स लेने के लिए, जो कि देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं ना। ग्रीन ग्रीन बहुत ही मुझे अच्छा लगता है कि मुझे ग्रीन कलर बहुत ही पसंद है और पौधा और हरियाली किसे पसंद नहीं है, वो तो सबको पसंद आती है। तो मैं यहाँ ले रही हूँ, मैं देख रही हूँ कि मैं कौन सा लूँ, पूछ रही हूँ उनसे वो उससे कि क्या कैसा रेट है, क्या है। और ये मेरा भाई है जो कि एक मनी प्लांट ले रहा है मेरे लिए। मेरे घर पर पहले से भी घर में है मनी प्लांट, लेकिन वो एक ले रहा है। वो बताया था कि एक किचन में भी रख देना, इसीलिए वो एक मनी प्लांट ले रहा है मेरे लिए।
तो यही सब है, मैं घूम घूम कर पूरा देख रही हूँ कि कहाँ मतलब एक होता है ना, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है हरियाली देखना तो मैं वही पूछ रही हूँ, प्लांट्स के रेट पूछ रही हूँ और देख रही हूँ। मुझे एक करी पत्ता भी लेनी है, जब मैं ससुराल गई थी, लॉकडाउन में फंस गई थी तो यहाँ का जो भी मेरा था पौधा, कुछ पौधा सूख गया था तो उसमें मनी मनी प्लांट एक सूख गया था मेरा और करी पत्ता भी सूख गया था तो मैं वही लेने के लिए आई आई हुई हूँ। तो हम लोग वही देख रहे हैं और ले रहे हैं। यहाँ प्लांट मार्केट के रेट से कुछ सस्ते हैं, ज़्यादा नहीं है, लेकिन दस बीस रुपया का अंतर है मार्केट से और यहाँ से। तो मैं यहाँ पहली बार आई हूँ, इससे पहले मैं जहाँ रहती हूँ वहीं मार्केट से ले लेती हूँ। यहाँ गांधी मैदान के पास यहाँ पहली बार आकर देख रही हूँ। नहीं तो मैं हमेशा से अपने घर के पास वाले मार्केट से ही ले लेती हूँ, मैं इतना दूर नहीं आती हूँ लेने के लिए। अभी तो मैं यूँ ही घूमने के लिए आई थी तो मैंने सोचा चलो मैं यहाँ से ले लेती हूँ, देख भी लूँगी। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ घूमना और साथ साथ में आप लोग को भी दिखा रही हूँ। आप लोग प्लीज़ ये मत बोलिएगा कि सिर्फ यही दिखा रही है, तो क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और मुझे लग रहा है कि आप लोग को भी ज़रूर अच्छा लग रहा होगा, तो इसीलिए मैं दिखा रही हूँ। कितना अच्छा लग रहा है ना, ग्रीन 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 पूरे तरफ ही ग्रीन ही नज़र आ रहा है और छोटे छोटे पौधे उसमें फूल लगे हुए जो कि बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। टप्पू को तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, वो बोल रहा है कि मम्मा सारा ले लो, हम लोग लेकर सारा चलेंगे। तो अब मैं वहाँ से निकल गई, अब आ गई हूँ मैं दुकान बुक लेने के लिए। गांधी मैदान के साइड ही बुक मिलता है, यहाँ हर तरह की बुक मिल जाएगी आपको, जो भी हो सस्ते रेट में मिल जाएगा। यहाँ से सस्ता रेट पूरा बिहार में कहीं भी आपको बुक नहीं मिलेगा। यहाँ कम दामों में हर तरह की किताबें मिल जाती है, आप कोई भी किताब लेना चाहोगे यहाँ मिल जाएगी। यहाँ बहुत सारी स्टॉल लगी रहती है, बुक इसी तरह से यहाँ मिलता है, बिल्कुल इसी तरीके से पूरा लगा हुआ रहता है और आप अपने मनपसंद या जो चाहे बुक ले सकते हैं पढ़ाई के लिए। बहुत ही अच्छी जगह है ये। तो अब हम लोग आ गए हैं खाने के लिए, तो मैं चाट खा रही हूँ। आइए आप लोग भी खा लीजिए चाट, आप लोग के लिए भी है।
अब शाम हो चुकी है, हम लोग कृष्णा घाट आए थे पटना में, लेकिन वहाँ अंदर अंधेरा था तो मैं आप लोग को नहीं दिखा सकी। ये अब हम लोग बाहर जा रहे हैं। हम शाम हो गया था तो जब मैं यहाँ आई तब तक अंधेरा, यहाँ का लाइट कुछ प्रॉब्लम हो गया है दो दिनों से, तो यहाँ का लाइट नहीं जल रहा था तो मैं आप लोग को गंगा नदी का दर्शन नहीं करा पाई, लेकिन नेक्स्ट टाइम ज़रूर करवाऊँगी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।